आज बाबा बहुत सुक्स मिश्मर्तियां हम सबको दिला रहे हैं, उमंग भी बढ़ा रहे हैं, तुम बच्चों ने बाप से परतिज्या की है, जब तक हम पावन नहीं बन जाएंगे, आपको याद करते ही रहेंगे, एक आप से ही प्यार करेंगे, देधारियों से प्यार नहीं ही करेंगे, क्योंकि एक की याद से ही तुम विकर्म जीत बनेंगे, तुम्हारे सारे विकर्म नस्ठ होंगे, तब तुम्हें उच्पद मिलेगा. दुसरी बात बाबा कर रहे हैं, कि जो समझदार बच्चे हैं, उन्हें हमेशा एक लक्स रहता है, लगन रहती है, कि हम ये देध छोड़ें, बाबा के पास जाएं, हम जल जल दिक कर्मातीत बनें, अपने घर पहुंचे कर्मातीत होकर, जिस भगवान को बुलाया था, अब उचसे मिलन हुआ है, अब उसके साथ घर चलें. बाबा के रहे बच्चे तुम्हे रास्ता मिला है अब तुम्हे घर का रास्ता मिला है मैंने आकर तुम्हे रास्ता बताया है अब मैं तो हूँ निराकार जगत का पिता जगत का सिक्सक और जगत का सद्गुरू हूँ ग्यान का सागर हूँ तो मुझे तुम्हे ग्यान देना है तो कैसे दोंगा जरूर एक शरीर में आकर ज्यान दोंगा वो शरीर है ब्रह्मा का इसको मैंने अडॉप्ट किया तो मैं आकर इसके द्वारा ज्यान दे रहा हूं तुम सबने भी शरीरों में परवेश किया है तुम्हारा पुनरजनम होता है मेरा जनम पूरा अलोकिक है मै सरस्थी को पावन करने के लिए आता हूं, तो तुम मेरी मत पर चलोगे, मुझे याद करोगे, तो तुम्हें उच्पद मिल जाएगा, सेवा के लिए बाबा सिखा रहे हैं, तुम्हें विचार मथन करना चाहिए, कि ब्रह्मा कुमारी स्वर्य विश्विद्याल लेके साथ प्रजापिता जरूर लिखें क्योंकि ब्रह्मा नाम बहुत होगे हैं, तो ब्रह्मा के तर्ण में शिव बाबा आकर ज्यान का सागर आकर संपूर्ण ज्यान देते हैं, तो खेह रहे हैं बच्चे योग की बहुत महनुत करो, योग में माया विघन डालती है, ऐसे न सोचो हम सरेंडर हो गए, बस काम हो गया, नहीं, अगर तुम विकरमा जीत ना बने, अगर तुम बहुत याद नहीं करेंगे, तो तुम्हें विश्व की बादसाइक कैसे मिलेगी, बहुतों को पुन्यात्माओ बनाओ, ये एंकार न रखो कि हम तो सरेंडर हो गए हैं, सरेंडर ह कर यदि उच्छ पुर्सात न किया, तो दास दासी बनना पड़ेगा, सभी दास दासी बाबा कहरें, सिरिकरन के साथ थोड़ा जूले में जूलेंगे, तो जूलाने वाले होंगे, इससे तो अच्छा है, साहुखार प्रजा बनो, तो बाबा उमंग दिला रहे हैं कि केवल सरेंडर होने से काम नहीं चलेगा, योग युक्त होने का अच्छा ब्यास करना होगा, तुम्हें ये संकल्प रहता है, अब बाबा ने आकर हमें योग सिखाया है, हमें इस देह से अपना ममत्व हटाते चलना है, ताकि हम सहज देह को छोड़ कर अपने घर वापिस चले ज होता है, एक शरीर चोड़ा दूसरा ले लिया, ऐसे ही तुम्हारी स्थिती हो जाएगी, अभ्यास करते करते, तुम सहज ही शरीर रूपी खाल को छोड़ कर घर वापिस चले जाओगे, तो तुम्हें लक्ष रखना है क्यांत में एक के सिवाए किसी की याद न रहे, ये है सरुस्थेश प्राति, तब तुम्हें राजाई मिलेगी, बहुत अच्छी महनत की बात है ये, तुम्हें करमातीत हो ना है, तुम्हारी करमातीत अवस्था से विनास का गहरा संबंध है, जब तक तुम करमातीत नहीं हुए, विनास होगा नहीं, भले अकबारों में, तुम कर्मा तीत हो जाएं, सारे वी कर्म विनास हो जाएं, तब विनास होगा, तुम्हें अब रास्ता मिला है, कैसा रास्ता, विश्व को पावन कैसे बनाएं, देखिए बहुत बड़ी चीज है, संसार जो कल्यू हो गया, काटो का जंगल, वैस्चाल्य वावा कहते हैं इस इसको पावन करना, स्वर्ग बनाना, इसकी रहा से बाबा ने अकर दिखाई है, वो बाबा हमें याद दिला रहे हैं, और बार बार कह रहे हैं, तुम बहुत अधिक योग योगत रहो, मुझे जितना जादा याद करेंगे, उच्छ पद मिलेगा, कम याद करेंगे, कम बाबा को याद करेंगे, आगे निकल जाएंगे, तुम्हें भोजन बनाते, भोजन खाते, घर के कामकाज करते, याद में रहना है, योग योगत रहना है, इसे तुम्हारी स्थिती अच्छी बनती जाएगी, तुम पावन बनते जाएंगे, तुम्हारे विकरम नस्थ होत आफिते जाएंगे और ये दुनिया भी पावन बनती जाएगी। तुम्हारा यादगार भी है गायन भी है पंडव और सिवसक्तियां तो तुम्हारा ये गायन हुआ है तो तुम्हें पुने बाधदुरी दिखानी है क्रिमनल आई को समत करना इसमें समय लगता है ये महनत का काम है इसके लिए बहुत अच्छा योग भी चाहिए तो तुम बहुत बाधदुर बनो ताकि घर गरस्त में रहते पवित्र जीवन जी सको वर्दान है अपनी सुभावनाओं के द्वारा निर्बल आत्माओं में बल भरना है ऐसे बलवान तुम्हें बनना है तो संसार में अनेक आत्माय निर्बल हैं तुमने जो बाबा से शक्तियां धारन की हैं जिससे पवित्र बनने का बल तुम में आया है तुम में ताकत उन शक्तियों के आधार से तूसरों में भी बल भरो, यानि उन्हें भी शक्तिसाली बनाओ, ऐसी सुभावना तुम्हें सभी के लिए रखनी है। स्लोगन है, अलंकार ही ब्राम्मन जीवन का स्रंगार है। इले अलंकार धारन करो, देहंकार नहीं। तो आज सारा दिन हम याद रखेंगे, मैं परम पवित्रात्मा हूं और सर्व शक्तिवान से शक्तियां लेते रहेंगे, ताकि शक्ति लेकर हम बहुत महावीर बन जाएं। ओम स्यांति हैं। पीस्फल लाइ